Hello friends, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। विटामिन और फाइबर से भरपूर इतनी हेल्दी रेसिपी आपको कोई बनाना नहीं बताएगा। चलिए शुरू करते हैं। Welcome back to anshu ka pakwan। मैंने यहाँ पे केले ले लिए हैं, तो मैंने यहाँ पे पके हुए केले लिए हैं दोस्तों। कई बार ऐसा होता है ना कि हम सभी के घर में केले आ जाते हैं और वो बच जाते हैं, तो रखे रखे वो ऊपर से लगते हैं कि ख़राब हो गए हैं, तो कोई खाना इसे पसंद नहीं करता है, बच्चे भी नहीं पसंद करते हैं, तो बड़े भी खाना नहीं चाहते हैं। पर ये ऊपर से देखने में ब्लैक ब्लैक स्पॉट लगते हैं, पर ये अंदर से ख़राब नहीं होते हैं। तो चलिए आज मैं आप सभी के साथ इस केले की ही इतनी हेल्दी रेसिपी बनाना बताऊंगी दोस्तों कि शायद आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी और मेरी मेहनत थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए केले को पहले हमें छील लेना है। तो मैंने यहाँ पे तीन केले का इस्तेमाल किया है। केले हम सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ब्लड प्रेशर रहता है कंट्रोल में। पके हुए केले के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जितने फ़ायदे इसके गिनाऊं उतने कम पड़ जाएंगे दोस्तों। केले में विटामिन और पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है। विटामिन ए, सी और बी सिक्स भी इसमें पाए जाते हैं। Calcium, magnesium, zinc, sodium, potassium सभी चीज़ से ये भरपूर होते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे ग्राइंड करके ले आई हूँ। देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने केले को कट करके और स्मूथली इसे ग्राइंड कर लेना है, ना तो इसमें दूध डालना है ना पानी। देखिए बिल्कुल इसी तरह से ग्राइंड करके हमें इसे क्या करना है, एक बाउल में निकाल लेना है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ आटा। तो मैंने यहाँ पे होल व्हीट फ्लोर लिया है, गेहूं का आटा। दो कप मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इस रेसिपी को मैदे से भी बना सकते हैं, पर मैं तो यही कहूँगी दोस्तों कि हेल्दी रेसिपी को मैदे से कभी ना बनाएं। तो मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है, तो आप भी कोशिश करें कि गेहूं के आटे से ही इस हेल्दी सी रेसिपी को आप बनाएं। चलिए मैं इसमें केले में डालकर इसे आटा को अच्छे से पहले मिक्स कर ली हूँ। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं। इसमें हमें डाल लेना है एक छोटे चम्मच सौंफ। सौंफ का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, अगर आपके पास हो तो सौंफ भी आप इसमें डाल लीजिएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल लेना है तिल। तिल तो हम सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच सफ़ेद वाली तिल का इस्तेमाल किया है। तिल का सेवन शरीर के लिए लाभकारी होता है, ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है, दांतों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए मैं यहाँ पे तिल को डाल ली हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे ले लेने हैं ओट्स। तो मैं यहाँ पे तीन बड़े चम्मच ओट्स का इस्तेमाल की हूँ। विटामिन और फाइबर से भरपूर यहाँ पे ओट्स भी डालिएगा। इतनी हेल्दी आपकी रेसिपी बन करके तैयार होगी दोस्तों कि आप इस रेसिपी को बार-बार बनाना चाहिएगा और केले को हमेशा जब भी लाइएगा तो एक्स्ट्रा बचा ही लीजिएगा।
इसमें हमें डाल देना है डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, नारियल का बुरादा। तो जो चीज़ आप इसमें नहीं डालना चाहते हैं उसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है एक चम्मच घी। तो घी को मैंने मेल्ट करके ले लिया है, तो इसमें हमें घी डाल लेना है, एक चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद हमें यहाँ पे ले लेना है गुड़। तो मैंने यहाँ पे पाँच चम्मच गुड़ ले लिया है, तो गुड़ को मैंने यहाँ पे ग्रेट करके लिया है। मीठा आप जैसा भी रखना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पे गुड़ की क्वांटिटी को ले लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चीनी से नहीं बना रही हूँ, अगर आप चाहें तो गुड़ की जगह पे चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसे भी डाल ली हूँ। इन सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरह से हमें मिक्स मिक्स कर लेना है। देखिए पहले हमें इसे अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स कर लेना है। इसमें अभी हमें ना तो पानी डालना है ना तो दूध डालना है। पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल अच्छी तरह से, क्योंकि गुड़ में भी पानी छोड़ते हैं, गुड़ में मॉइस्चर होता है, तो गुड़ के साथ पहले आटा को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए जैसे मैं अभी आपको अपने वीडियो में ये रेसिपी बना करके दिखा रही हूँ दोस्तों, बिल्कुल इसी तरह से आप बनाइएगा। जब भी आपके घर में केले अगर एक्स्ट्रा हो या फिर कभी भी आप बनाना चाहें तो इस हेल्दी सी रेसिपी को बना करके अपने परिवार में सभी को खिला सकते हैं। सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी, ये मेरी गारंटी है। चलिए मैं इसे मिक्स कर ली हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे ना तो पानी का इस्तेमाल किया है ना तो दूध का, बिल्कुल इसी तरह से मैंने केले और सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से डो बना करके रेडी कर लिया। देखिए, देख रहे हैं बिल्कुल सॉफ्ट हमें यहाँ पे आटा को लगा लेना है। देखिए ज़्यादा मसलने की भी हमें कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए अब ये आटा हमारा रेडी हो चुका है, डो बन करके तैयार हो चुके हैं। अब नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे डो को ले ली हूँ और इसे हमें क्या करना है, लोई तोड़ लेनी है। इसमें से डो में से हमें लोई तोड़ लेना है। तो मैं दो भाग में यहाँ पे लोई को तोड़ ले रही हूँ। देखिए बिल्कुल इसी तरह से, और हथेलियों के बीच में रख के हमें इसे राउंड राउंड कर देना है। इस रेसिपी को आप कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं दोस्तों, जब भी मीठा खाने का मन हो। चलिए मैं इसे अच्छी तरह से इस तरह से रोल रोल कर दी हूँ। देखिए तो दो लोई हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। अब चलिए किसी भी सरफेस पे जिस पे भी आप बेल रहे हैं उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा और उस पे हमें एक लोई डालना है और हाथों से पहले फ्लैट कर लेना है। अब मैं बेलन को भी थोड़ा सा ग्रीस कर ले रही हूँ। इसे हमें हल्के हाथों से बेलना है, बिल्कुल लाइट हैंड से, ज़्यादा प्रेशर देकर नहीं बेलना है, नहीं तो ये फैल जाएंगे और चिपक भी जाएंगे। तो इसीलिए आप हल्के हाथे से हाथों से बेलिएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें बेल करके इसे रेडी कर लेना है। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में आपको दिखाती हूँ इसके आगे हमें क्या करना है दोस्तों। तो इस तरह का कोई भी आप ढक्कन ले लीजिएगा या फिर कुकीज़ कटर हो तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इस पर डालकर इसे प्रेस दे दे रही हूँ। देखिए हथेली से इस तरह से प्रेस दे दीजिएगा और इसे निकालने के बाद इस दूसरे साइड में भी हमें इसी तरह से गोल गोल बना लेने हैं। देखिए देख रहे हैं दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है ना। अब जो ये साइड में एक्स्ट्रा आटा बचेगा ना, इसे हमें निकाल करके वापस से उसी आटा में मिक्स कर देना है। तो देखिए कितना सुंदर हमारा ये कुकीज़ बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसे फ्राई करने की बारी आती है। इसी तरह से हमें सारे कुकीज़ को बना करके तैयार कर लेने हैं। इस हेल्दी सी कुकीज़ को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, आपके घर में ये सभी को बहुत पसंद आएगी। तो इसी तरह से हमें सभी को बना करके रेडी कर लेना है। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं। अब हमें इसे फ्राई कैसे करना है वो भी मैं बता रही हूँ। तो देखिए तेल को हमें यहाँ पे गर्म कर लेना है। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। जैसे ही तेल आपके गर्म हो जाएंगे तो फ्लेम को लो रखना है। लो फ्लेम पे हमें इसे उलटते पलटते हुए इसे फ्राई कर लेना है। देखिए गोल्डन फ्राई करना है। बिल्कुल मेरे इस खास तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। जब भी आपके घर में अगर केला एक्स्ट्रा हो, कोई खा नहीं रहा हो, तो इस रेसिपी को आप बना करके दोस्तों एंजॉय कर सकते हैं। और सबसे ख़ास बात है कि इस रेसिपी को बना करके आप 10-15 दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए इस हेल्दी सी बिस्किट को आप ज़रूर बनाइएगा। अब आप इसे क्या कहना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इसे कौन सा नाम देना चाहते हैं दोस्तों, मैं तो इसे बिस्किट ही कहूँगी। चलिए मैं इसे उलटते पलटते हुए बिल्कुल इसी तरह से लो मीडियम फ्लेम पे इसे हमें अच्छी तरह से सेक लेना है। जल्दबाजी नहीं कीजिएगा इसे सेकने समय। अगर फ्लेम को हाई रखिएगा तो ये ऊपर से तो जल्दी जल जाएंगे, पर ये अंदर से पकेंगे नहीं, कच्चा ही रह जाएगा। चलिए मैं इसे निकाल करके आपको एक दिखाती हूँ पास से। देखिए, देख रहे हैं दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है ना। तो कोई नहीं बताएगा आपको इस पके हुए केले से इतनी हेल्दी रेसिपी बनाना बताएगा, कोई भी नहीं बताएगा दोस्तों। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को मेरे ये kele ki recipe कैसी लगी। चलिए इसी तरह से मैं दूसरे बैच को भी डाल करके उलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पे इसे भी मैं फ्राई कर ले रही हूँ। देखिए फ्लेम को बिल्कुल हाई नहीं रखिएगा, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आप सभी को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती होगी दोस्तों तो फ्रेंड्स ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मैं सारी बिस्किट को बना करके निकाल ली हूँ। देखिए, देख रहे हैं दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है ना देखने में, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। और सबसे ख़ास बात है कि ये इतनी हेल्दी बन करके तैयार हुई है कि आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। तो देखिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ इसे तोड़कर। देखिए ये ऊपर से जितना क्रिस्पी है अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। देख रहे हैं तो है ना कितनी मज़ेदार रेसिपी। इतनी हेल्दी रेसिपी को आप बनाइएगा तो आपके परिवार में सभी को बहुत पसंद आएगी। और जब भी आप घर में सबको हेल्दी खाना खिलाना चाहते हैं तो इस तरह से बिस्किट को बना करके एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके 10 से 15 दिन के लिए आप रख लीजिए और आपके यहाँ कोई भी गेस्ट आए उन्हें भी सर्व कर सकते हैं और वो भी पूछ बैठेंगे कि आपने बनाया कैसे है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.